आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सबसे पहले हम डेटा पॉइंट को डिस्क्रस कर ले तो अगर हम कैश मार्गिट का डेटा देखें तो देखने को मिलेगा जो एफाइज ए नेट सेलर है लगबग 4,000 करोड के आसपास किनोंने कैश मार्गिट के अंदर सेलिंग किये तो यह ने लगबग 3500 करोड के आसपास यहां पर बाइंग किये यह नंबर ड्रास्टिकली इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है अगर हम डेरिवेटिव का डेटा यहां पर डिस्स करें तो आपको दिखेंगा जो क्लाइंट ह अगर हम फ्यूचर का ओवाई देखें तो यह लगबग 3500 के आसपास फ्रेश कांट्रेक्ट मुनाई गई गई है मार्केट रैट में ख्लोज हुई तो यहां पर बड़े प्लेयर है वो कल के लिए शॉट पोजिशन कर रहे तो उन्हें ऐसा लगता है कि मार्केट का जो सें अगर हम बात करें यहां पर फ्यूचर के डेटा की तो यहां पर हमें शॉट बिल्ट अप होता हुआ दिक रहा तो यह हमें एक नेगटिव सेंटिमेंट शो कर रहा प्लस ऑप्शन का डेटा भी हमें एक यहां पर वीक्नेस के तरफ इशारा कर रहा है तो मिज़ुर्य यहां पर यहां पर देख सकते कि यह 5 छो पर वर मेशन अवर यहां हमें दिखाई दे रहा है तो लिए अपका फार मेशन होता हुआ उन हमें खर निवी आने वाले टाइम में निफ्टी आपका 18,907 यहां तक का लेबल देखने को मिल सकता है अगर यहां पर निप्टी आता है तो यह वेब C जो है तो यहां पर यह correction हमें पूरा होता हुआ दिख सकता है जो यह correction होगा तो then after हमें एक up move देखने को मिलेगा एक bounce back तो फिर हम देखेंगे कि यह double correction के अंदर एंटर कर रहा है या फिर यहां से एक reversal बना के ऊपर जा रहा है मैंने last video में आपको monthly chart के भिहाफ पे explain किया था कि जो bad activity का मेरा target है जो कि unbelievable target है आपने देखा होगा video तो वहां पर जो मैंने target दिया है वो basically monthly chart पे है बट यहां पे हम long का trade भी पकड़ेंगे यहां पे अगर हमें short का opportunity मिलेगा था हम वो भी पकड़ेंगे तो निफ्टी अभी हमें फिलहाल यहां पे long का trade नहीं देख रहा है क्योंकि ऐसा हो सकता है कि शायद यहां वे 4th का formation नहीं हुआ है तो अभी हम long के side का कोई भी ट्रेंट नहीं करेंगे जब तक यह target हमें अचीव नहीं हो जाता इसके बाद हमें price का भी confirmation मिलना ज़रूरी है जब price confirm करेंगा कि हाँ आप उपर का जो रेंट है वो resume होने वाला है तो फिर हम long के side को भी ride करेंगे बट अभी फिलाल for the time being यह sell on rise market है तो यहां पर हम बाइंग के लिए प्लान नहीं करेंगे तो कल के लिए हमारा चैनल पर अपडेट कर दूँगा मैंने बैंक 50 में आपको अपडेट किया था कि बैंक 50 में जो target है वो almost achieve होता हुआ दिख रहा है क्योंकि अगर हम यहां पर देख सकते हैं कि मैंने यहां पर जो reading है की हुई है तो अब यह देखना है कि यह extended form में जाता है या फिर यहां पर टार्गेट आ चुका बैंक 50 में जो वेप सी है वो वेव एक के एक्विवेलेंट हो चुका है यहां से वेव एक का फॉल था और यह सी का फॉल इंफक्त यह extended यहां पर है 100% मतलब कि यहां पर बैंक 50 का हमारा टार्केट था जो हमने प्लान किया था और आप सबने यह प्रॉफिट को इंज्वाई किया होगा बट हम थोड़ा जल्दी निकल गए हमने यह पॉइंट शोड दिया वाट इस ओके मार्केट है यह चलता रहता है तो बैंक का ट्रेड वापस से ले सकते हैं यहां के टार्गेट के लिए इस पे उपर का स्टॉप लॉस नीचे में वाली स्टॉट के लिए प्लान करेंगे वाट हम कॉंटिटी को रिड्यूस करके 25% कर लेंगे क्योंकि एक्सपार ही है तो हमें एक अच्छा स्टॉप लोस यहां पर स्टॉप लोस रखेंगे तो इनके ब्रेक आउट पर अगर जो खंजर वेट कीजेगा अगर माली जे कि यह ब्रेक करता है यहां पर डबल बॉटम का फॉर्मेशन होता है यह ब्रेक करने के बाद यह वापस से इसको रिटेस्ट करके फिर यह स्टॉइंग निकालता है तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट हाथ में रहे तो यह मेरा प्लान अफ एक्शन होगा बैक के लिए और यहां पर इसको ब्रेक करता है और कुछ प्राइस एक्शन दिखता तो फिर हम शॉट के लिए प्लान करेंगे बाट क्वाटिटिटी पर चॉट का ट्रेट के अंदर में प यहां से जो हमें सी का मुव मिलेगा यह वन टू थी और फाइफ तर यहां पर यहां से लेकर यहां का एक्स्टेंशन डालेंगे और आफ्टर जो हम टार्गेट यहां पर प्लान करेंगे इप मींस कि हमें इन फूचर बजाज फिना जो है शायद हमें 100% मतलब 6993 तक का ले सब्सक्राइब करेंगे और इस मार्केट में जो यह फॉल आया है तो मेरे भी बहुत सारे पोजिशन यह कुछ पोजिशन लॉस में भी है बट मैं अपने अनालिसिस को लेकर काफी कॉफिडेंट हो तो मुझे पता है कि जो टागेट है वो टागेट मेरा होता हुआ देख सकता है आने वाले टाइम में तो हम इसकी बात करें तो मंगलम सिमेंट में यहां पर कंटिनियूसली आ करेंगे आजियर कि मैं बहुत सारे से स्टॉक है जिसमें मैं प्राफिट बूक करके निकल चुका हूँ वहां पर मैं वहापस से रही एंटर करोगा तो अगरम 75 निट का टाइम पर इसको देखने को मिलेगा कि यहां से एक अच्छा सपोर्ट है जहां से यह ब्रेक आउट ह आपको यह वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए थैक्स फुर वाचिंग केप लाइनिंग एन के पार्णिंग